एक और राज्य से भाजपा ने धोया हाथ, कांग्रेस ने लहराया जीत का परचम, मोदी शाह को लगा तगड़ा झटका, भाजपाइयों में मचा हड़कंप। बता दें, गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 को लेकर राज्य की सभी सीटों पर तैयारी शुरू हो चुकी है। यहां की हर विधानसभा सीट का अपना जातिगत समीकरण है, इसको साधे बिना जीत दर्ज नहीं की जा सकती है। ठीक ऐसा ही गुजरात की जूनागढ़ विधानसभा सीट का हाल है। यह गुजरात का सातवां सबसे बड़ा शहर है। यहाँ 1990 से बीजेपी लगातार जीत हासिल कर रही है। 2017 में इस सीट पर भाजपा को हार का मुंह देखना पड़ा था। कांग्रेस प्रत्याशी भीखा भाई गला भाई ने जीत दर्ज की थी। इससे पहले 27 साल तक लगातार यहां से भाजपा उम्मीदवार को जीत मिलती रही, लेकिन पाटीदार आंदोलन की वजह से उसे नुकसान हुआ। अब भाजपा डैमेज कंट्रोल कर चुकी है। आगामी चुनाव में भाजपा को विश्वास है कि वो इस सीट पर वापस कब्जा जमा लेगी। हालांकि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी यहां अपनी पैठ बढ़ाने के लिए पूरी तरह सक्रिय हो चुके हैं। गुजरात के जूनागढ़ विधानसभा सीट पर शुरुआती दौर में जात पात हावी नहीं थी। यहां प्रत्याशी की छवि के आधार पर चुनाव के नतीजे तय होते हैं। यही कारण है कि इस सीट पर पिछले 27 साल से भाजपा की जीत हासिल हो रही थी, लेकिन 2017 में भाजपा को हार का मुंह देखना पड़ा। 2017 में यहां भीखा भाई गला भाई जोशी जीते। उन्होंने बीजेपी के महेंद्र भाई मसरू को पराजित किया था। भीखा भाई गला भाई वर्तमान में उन्यासी साल के हो चुके हैं। इसके बावजूद वह जूनागढ़ के विकास के लिए लगातार सक्रिय रहते हैं। उनकी कर्मठता की वजह से ही जनता ने उन्हें विधायक बनाया। जानकारी के लिए बता दें, जूनागढ़ विधानसभा सीट पर सबसे ज्यादा पाटीदार समुदाय के मतदाताओं की संख्या है। इस सीट पर 32 फीसदी पाटीदार समुदाय के मतदाता हैं, जो वहीं 40 फीसदी में ब्राह्मण, बनिया और लोहाता शामिल हैं। इस सीट पर सिंधी मतदाता भी हैं। जातिगत समीकरण के हिसाब से यहां भाजपा की मजबूत पैठ मानी जाती है।